Hello friends, welcome to my channel all about jobs में। फ्रेंड्स, ICSI की तरफ से एक बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें बी टेक वाले अप्लाई कर सकते। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है। इसमें आपको सैलरी फोर्टी थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। इसमें ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है। तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूंगा और लास्ट में वेबसाइट में जाके दिखाऊंगा इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते Official Notification की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका Official Notification जो आप लोग देख पा रहे हो कि the Institute of Company Secretaries of India की तरफ से आया गया। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल ये कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब है, कोई परमानेंट जॉब नहीं है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिटेल्स पोस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहीं पे सिविल इंजीनियर के लिए वैकेंसी निकल के आया है। Total number of vacancy four है। इसमें आपका job location all over India रहेगी। इसमें आपको सैलरी थर्टी थ्री थाउजेंड से लेके फोर्टी थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। मैक्सिमम एज लिमिट यहीं पे फोर्टी ईयर्स तक रखा गया है। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप लोग S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो उन लोगों को as per government norms relaxation मिल जाएगी। जैसे एस सी कैंडिडेट के लिए पाँच साल का, ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन साल का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए टेन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग में से चार साल का बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ मिनिमम एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। बात कर लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट पीरियड की। तो फ्रेंड्स, इनिशियली आपको एक साल के लिए हायर किया जाएगा और उस एक साल में आपका परफॉर्मेंस चेक किया जाएगा। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो उसके बाद नेक्स्ट टू इयर्स के लिए इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा, यानी कि आपका टोटल जॉब का ड्यूरेशन थ्री इयर्स तक रहेगी। नेक्स्ट फ्रेंड्स, जॉब प्रोफाइल का डिटेल्स यहीं पे मेंशन किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर सकते हो। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप लोग किसी भी ट्रेनिंग या तो अप्रेंटिसशिप वगैरह करके रखे हो तो उसको एज ए एक्सपीरियंस कंसिडर नहीं किया जाएगा। अगर आपके पास इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस है तो ही आप लोग इसके लिए एलिजिबल हो, इसमें अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स, एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑनलाइन रखा गया है। इसका जो Official Website है, आपको उसी वेबसाइट में जाके आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके सबमिट करना होगा, जो मैं इस वीडियो को लास्ट में दिखाऊंगा इसमें अप्लाई कैसे करना है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, इसमें online application form already start हो चुकी है नाइन फरवरी 2022 से और इसमें अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट रखा गया है 28 February 2022। Next friends, online application form submit करने के बाद आपको उसको प्रिंट आउट करके फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख देना है। उसका हार्ड कॉपी आपको कहीं पे सेंड नहीं करना है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स, सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपके क्वालिफिकेशन और आपके एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड करके आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अगर आप लोग उसमें शॉर्टलिस्ट होते हो तो उसके बाद आपका रिटन टेस्ट होगा। अगर आप लोग रिटन टेस्ट में क्वालिफाई करते हो तो उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अगर आप लोग इंटरव्यू में क्वालिफाई कर जाते हो तो उसके बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। नेक्स्ट फ्रेंड्स, हर एक पोस्ट के लिए इसमें कंप्यूटर एप्लीकेशंस पे प्रोफिशिएंसी मांगा गया है और अगर आप लोग रिटन टेस्ट या तो इंटरव्यू के लिए जाते हो तो उस टाइम आपको कोई भी ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग इसी ईमेल आईडी पे कॉन्टैक्ट करके आपका डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं आप लोगों को दिखाया था इसमें ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, अप्लाई करने के लिए आपको इसी लिंक पे आना होगा। आने के बाद आप लोग देख पा रहे हो कि civil engineer on contract basis लिखा हुआ है, जिसके पास में आप लोग को अप्लाई ऑप्शन दिख रहा है, जिसमें आपको क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगी, जिसमें फर्स्ट आपको आपका नेम फिल करना है। उसके बाद आपको आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपका एज फिल करना होगा। उसके बाद आपको आपका फादर्स नेम, आपका correspondence address with mobile number and email ID यहीं पे फिल करना होगा। उसके बाद आपको आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस का डिटेल्स फिल करना है। उसके अलावा फ्रेंड्स, आपको आपका एक्सपीरियंस का डिटेल्स आपको अच्छे से फिल करना होगा और फिल करने के बाद आपको आपका लैंग्वेजेस का डिटेल्स यहीं पे फिल करना होगा। उसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में नॉलेज है तो उस केस में येस कर सकते हो। और उसके बाद अगर आपके पास ग्राफिक्स और अकाउंटिंग में नॉलेज है तो उस केस में येस कर सकते हो। उसके बाद अगर आपके पास रिसर्च एक्सपीरियंस या तो टीचिंग एक्सपीरियंस है तो उस केस में येस कर सकते हो। और ये सब इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से फिल करना होगा। और फिल करने के बाद आपको आपका रेज्यूमे के सॉफ्ट कॉपी यहीं पे अपलोड करना होगा। अपलोड करने के बाद आपको आपका सिटी यहीं से चूज करके क्लिक फॉर प्रीव्यू ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। और उसके बाद आपको एक बार अच्छे से चेक कर लेना है और चेक करने के बाद आपको सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और फॉर्म फिलअप का डिटेल्स में इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन का पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं की हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहीं पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा जॉब रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ या तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूँगा। और उसके साथ एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ। तो अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोग को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी और अप्लाई करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें।
ताकि मैं मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।